Hi friends, how are you? आप लोग अच्छे होंगे। मैं आलोक कुमार, सेक्रेटरी अरविंद फाउंडेशन। आज जो लोग भी न्यू बिजनेस की अपॉर्चुनिटीज़ में हैं, जो लोग भी चाह रहे हैं कि अभी नवरात्रि में नया काम स्टार्ट करना है, उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी। खुशखबरी क्या है कि अरविंद फाउंडेशन, जो कि एक बिग सक्सेस स्टोरी के साथ हमारे स्टूडेंट्स सभी एम्स, जितनी भी एम्स नए खुले हैं, AIIMS Deoghar, AIIMS Patna, AIIMS Jodhpur, AIIMS Bhubaneswar, AIIMS Nagpur, AIIMS Raipur, AIIMS Rishikesh, AIIMS Gorakhpur, AIIMS Raebareli, जितने भी एम्स खुले हैं सभी एम्स में अरविंद फाउंडेशन के ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हॉस्पिटल अटेंडेंट की पोस्ट पे लगे हैं। तो एक बड़ा ब्रांड नेम अरविंद फाउंडेशन उभर के आया है। नॉट ओनली इन एम्स, मैं एम्स से आगे की बात करूं तो हर साल एसएससी में सीजीएचएस हॉस्पिटल जो होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज के लिए, उसमें वैकेंसी आती है एवरी ईयर इन एसएससी। तो उसमें भी मोस्टली कैंडिडेट अरविंद फाउंडेशन से ही सेलेक्ट होते हैं, अरविंद फाउंडेशन से ही कोर्स किए हुए बच्चे लगते हैं। उसके पीछे कई सारा कंसेप्चुअल रीजन भी है, सेक्रेसी भी है। <clears throat> इसके अलावा अभी सफदरजंग में काफ़ी वैकेंसी आई थी दिल्ली में, आरएमएल हॉस्पिटल में, लेडी हार्डिंग हॉस्पिटल में, उन सब में भी ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट अरविंद फाउंडेशन के ही लगे हैं। तो आप अरविंद फाउंडेशन एक बड़ा बिग ब्रांड बन चुका है। मैं कहूँ तो आप किसी भी एम्स, किसी भी बड़े आरएमएल हॉस्पिटल्स या अन्य किसी भी हॉस्पिटल्स लाइक सफदरजंग, कहीं भी आप जाएंगे तो एक सिक्योरिटी गार्ड से लेके एक फोर्थ ग्रेड के एम्प्लॉय से लेके एक डायरेक्टर जो है एम्स के, वो भी अरविंद फाउंडेशन को अच्छी तरह जानते हैं, due to big huge success story कि कई एम्स में 40 सीटें आई थी तो 30 प्लस बच्चे अरविंद फाउंडेशन के हैं, कई 106 सीटें आई थी तो more than 50 students, 60 students Arvind foundation के। तो आपको कहीं स्टूडेंट्स ढूंढने की जरूरत नहीं है, जो स्टूडेंट्स हमारे सक्सेस हुए हैं उन्हीं के, उन्हीं के सपोर्ट से, उन्हीं के जो भी जानने वाले लोग हैं, रिलेटिव्स हैं, फ्रेंड सर्किल है, या उनके जो माउथ पब्लिकेशन है, उसी से आपका सेंटर रन होने वाला है। क्योंकि आज के डेट में सबसे बड़ा चैलेंज होता है कि मैं कोई अपने शहर में नया सेंटर लिया किसी भी ब्रांड नेम का, एक्स वाई जेड का, तो मेजर जो चैलेंज होते हैं वो होता है स्टूडेंट्स मोबिलाइजेशन।
स्टूडेंट्स मोबिलाइजेशन एक बड़ा चैलेंज होता है। तो जो मेजर पार्ट है, जब हमारा सक्सेस स्टोरी स्ट्रांग है और बच्चे ही माउथ पब्लिकेशन इतना कर रहे हैं कि भाई अरविंद फाउंडेशन से कोर्स करो और एम्स में लगो। अभी फिर न्यू वैकेंसी आने वाली है नवंबर दिसंबर में, उसके लिए भी बच्चे सभी जितने भी अरविंद फाउंडेशन के सेंटर्स हैं सभी जगह विजिट कर रहे हैं और एडमिशन ले रहे हैं। तो आपको कहीं भी मोबिलाइजेशन के लिए घूमना नहीं है, आपको बस सेंटर्स का इंफ्रा लगाना है। मोबिलाइजेशन के लिए बहुत एफर्ट नहीं करना, जो कि नॉर्मली बाकी सारे फ्रेंचाइज ब्रांड नेम में करना पड़ता है, वो अरविंद फाउंडेशन में नहीं करना आपको। आप देख रहे होगे हमारा जो स्लोगन ही है success one thousand plus candidate in AIIMS R M L C G H S Safdarjung Lady Hardinge. Arvind foundation एक तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ऑथराइज्ड है, जो कि एक यूनिक टाइप का ऑथराइजेशन है। हम मतलब जनरल और किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास ऑथराइजेशन नहीं होते। तो ये पहला सेक्रेसी जो मैं बता रहा था कि कुछ सेक्रेसी है, उसमें पहला सेक्रेसी तो ये है कि हम और लोगों से अलग हैं। अलग किस बिहाफ पे हैं कि जो ऑथराइजेशन हमारे पास है वो किसी के पास ऑर्गेनाइजेशन नॉर्मली बहुत ही कम है जिनके पास है। इसके अलावा हम लोग बच्चे को शुरू से लेके आगे तक सपोर्ट करते हैं। जब भी कोई वैकेंसी आती है तो इनिशियल गाइडेंस से लेके लास्ट सिलेक्शन तक हम लोग उसके साथ जो भी उसको कॉम्पिटिटिव बैच क्लासेस देनी है, उसको इंटरव्यू की तैयारी करानी है, वो सारा अरविंद फाउंडेशन करती है। तो आजकल हमारे पास जो भी फैसिलिटीज है सेंटर्स चलाने के लिए, वो और दूसरे ब्रांड में आपको कमी उसकी मिलेगी, क्योंकि पहला हम लोग सेंट्रलाइज एक ऑनलाइन स्टूडियो हमारा दिल्ली में है, जिससे कि ऐप अरविंद फाउंडेशन के ऐप पे बच्चों को क्लास मिलती है। आप सेंटर्स चलाएँगे, फिजिकल क्लास भी सेंटर पे करा सकते हैं, ऑनलाइन क्लास अरविंद फाउंडेशन खुद कराएगी। तो पहला एडवांटेज तो मेजर आपको बताया कि मोबिलाइजेशन मोबिलाइजेशन की जरूरत आपको इतनी नहीं है जितने बाकी दूसरे ब्रांड में करते हैं लोग, स्ट्रगल उतना नहीं करना आपको। दूसरा, पहला तो advantage easy mobilisation due to huge success story. दूसरा एडवांटेज आपको लर्निंग बेस्ड ऐप है अरविंद फाउंडेशन का, जिसपे स्टूडेंट्स स्टडी करेंगे, बाकी फिजिकल क्लासेज आप अपने सेंटर पे देंगे। तीसरा एडवांटेज अरविंद फाउंडेशन की फ्रेंचाइज के लिए कि जो भी बच्चों के लिए स्टडी मटेरियल्स चाहिए शुरू से लेके लास्ट तक, कॉम्पिटिटिव बैचेज भी हम लोग चलाते हैं वैकेंसी भरने के बाद, क्योंकि हमारा मोटो क्या रहता है, अल्टीमेटली बच्चे को जॉब दिलानी है, खासकर गवर्नमेंट जॉब में हम लोग ज्यादा फोकस कर रहे हैं आजकल। उस तरह की वैकेंसीज आ रही है और हम लोग उस तरह से बच्चे को प्रिपेयर कर रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम गवर्नमेंट वैकेंसीज, हम लोग जितने भी बड़े कारपोरेट्स हैं, बड़े हॉस्पिटल्स हैं, सभी में जितने भी बड़ी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज़ है, सभी में हम लोग प्लेसमेंट के लिए ह्यूज टाई अप है हमारे पास। आपको अभी लिस्ट ऑफ़ इंडस्ट्रीज़ भी दिखाएँगे, कारपोरेट्स कहाँ कहाँ हमारे टारगेट टाई अप्स हैं। तो पहला मोटो क्या है हमारा कि हमें बच्चे को जॉब दिलाना है। फिर ब्रांडिंग तो सेल्फ होती है। देखो, मैंने भी कहीं ब्रांडिंग नहीं किया, कुछ नहीं किया, लेकिन आज जब मैं कह रहा हूँ कि एक security guard fourth grade house keeping staff से लेके एम्स के डायरेक्टर तक अरविंद फाउंडेशन को जानते हैं, तो इस बात में दम है। आपके नीचे जो भी, आपके आसपास जो भी एम्स हैं, आप वहाँ विज़िट करके एक बार कंफर्म कर लें। जो भी जिस स्टेट में भी आप हैं, यदि राजस्थान के हैं तो एम्स जोधपुर चले जाएँ, यदि ऋषिकेश उत्तराखंड के हैं तो एम्स ऋषिकेश चले जाएँ, बिहार के हैं तो एम्स पटना चले जाएँ, झारखंड के हैं तो एम्स देवघर चले जाएँ, उड़ीसा के हैं तो एम्स भुवनेश्वर चले जाएँ, आसाम के हैं तो एम्स गुवाहाटी चले जाएँ। तो ये ह्यूज सक्सेस स्टोरी है। यूपी के हैं तो AIIMS Raebareli, AIIMS Gorakhpur, fortunately दो दो एम्स है, तो आप वहाँ विज़िट कर लें। यदि आप हिमाचल के हैं तो एम्स बिलासपुर विज़िट कर लें। तो मतलब अपनी स्टोरी कोई एक लिमिट नहीं है। यदि दिल्ली में रह रहे हैं तो आप Safdarjung hospital, RML hospital, Lady Hardinge सब कहीं भी विज़िट कर सकते हैं। सभी अरविंद फाउंडेशन को भली भांति जानते हैं due to only success story कि अरविंद फाउंडेशन के बच्चे इतने लगे हैं। तो ये काफी बड़ी बात होती है कि जब आपकी सफलता, आपके बच्चे जब इतने सफल हो जाते हैं ह्यूज क्वांटिटी में और वो आपका ब्रांडिंग करते हैं, तो इससे बड़ा कुछ नहीं होता। ये this is the very easy task for you to mobilise the students. तो मैं थोड़ा कुछ वीडियोस जो मैं बोल रहा हूँ वो सारा कुछ आपको दिखाऊँगा अभी, तो इसके लिए आप एक बार हमारे साथ बने रहिए और मैं आपको अभी दिखाऊँगा कि हम लोग <clears throat> किस सक्सेस स्टोरी की बात कर रहे हैं, है ना। हाँ, अब आप देखें, मैं जो दिखाना चाह रहा हूँ आप लोग को, अभी देखो, अभी हम लोगों ने एम्स गुवाहाटी में कुछ प्रोग्राम भी किए थे, जो बच्चे सक्सेस हुए उन्होंने ही बुलाया था। मैं कुछ फोटोज़ भी दिखाऊँगा आपको और कुछ सक्सेस वीडियो भी बताऊँगा। <clears throat> देखो ये आ, मैं एक नवनीत राय हमारे स्टूडेंट्स हैं जो एम्स गुवाहाटी में है, उनका आपको एक सक्सेस वीडियो सुनाता हूँ। बच्चे अपने मुँह से सुनाते हैं अरविंद फाउंडेशन की सक्सेस स्टोरी। उन्होंने दोबारा जब आर्मी से रिटायर हुआ, फिर अरविंद फाउंडेशन से कोर्स किया, फिर वो एम्स गुवाहाटी में आज सेलेक्टेड हैं। तो <clears throat> ये सक्सेस स्टोरी है हमारी, आप सुने।
एम्स गुवाहाटी में।
कार्यरत SHRI ARVIND FOUNDATION को सर बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। गाइडलाइन से मैं नहीं रहा हूँ और मैं कोई मेडिकल फील्ड से नहीं रहा। ये लाइन मैं सोचता था बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, ज़्यादा जाना पड़ेगा। तो मैं सोच मैंने पटना एग्जाम दिया था, मेरे पास में फर्स्ट एड सर्टिफिकेट नहीं। मैं फिलहाल फौज में फर्स्ट एड फौज में तो हर का फौज में कर रखा हूँ, दो, दो बार कर रखा हूँ, एक एक महीने, लेकिन वहाँ सर्टिफिकेट नहीं देते, आते सारा चीज़ आते हैं लेकिन सर्टिफिकेट नहीं। सर्टिफिकेट की मैं फाउंडेशन आलोक सर का वीडियो देखा, आलोक सर से फिर मैं संपर्क किया। संपर्क करने के बाद में उनकी गाइडलाइन से मैंने उनसे ग्यारह दिन का कोर्स किया, फाउंडेशन से ग्यारह दिन का कोर्स करके मैं रायपुर के एग्जाम, मैं बहुत उसके बाद मैं रायपुर का एग्जाम भी पास किया हूँ। और समय शायद लोडिंग का ऑप्शन नहीं था तो उन्होंने कुछ ये किया है, लेकिन अभी उसकी प्रक्रिया चल रही है।
तो आपने देखा success story of Mister Navneet Roy who employed in AIIMS Guwahati. <clears throat> ARVIND FOUNDATION के बारे में इन्होंने आपको अच्छी तरह बताया। और दूसरी बात यह है कि आ, हम लोग जो है अभी और भी स्टोरीज आपको बताएँगे, सक्सेस स्टोरीज। हाँ, मैं आपको अभी और काफ़ी सारा स्टोरी बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं वन बाई वन ये आपको दिखाता हूँ कि पहले अरविंद फाउंडेशन का ऑथराइजेशन के बारे में आपको दिखा देता हूँ, है ना। आवर ऑथराइजेशन में चलते हैं। आ, जैसा मैंने आ, आपको बताया है ना कि देखो हमारा कुछ यूनिक ऑथराइजेशन है जो हर किसी के पास नहीं है, है ना। तो ये यूनिक ऑथराइजेशन मैं पहले दिखा देता हूँ आपको। ये है यूनिक ऑथराइजेशन जो अभी ओपन हो रहा है, है ना।
अभी चूँकि ये फ़ाइल हाँ अब क्लियर है काफ़ी। देखो आप ये भारत सरकार government of India ministry of labour and employment से जो अरविंद फाउंडेशन का ऑथराइजेशन मिला हुआ आप देखेंगे secretary Alok Kumar secretary SHRI ARVIND FOUNDATION के नाम से ये चिट्ठी है। इसमें जो आप देखे होंगे पहले कि ना कुछ इंडिविजुअल एक दो इंस्टीट्यूशन थे जो खासकर संजॉन एंबुलेंस वगैरह ही कोर्स कराते थे। अभी वो ऑथराइजेशन सिमिलर अरविंद फाउंडेशन के पास है और ये सक्सेस स्टोरी का सबसे बड़ा सीक्रेट ये भी है कि हम लोग बच्चे को शुरू से गाइड करते हैं, जो गाइडेंस उसको दूसरे ऑर्गेनाइजेशन में नहीं मिलती। तो प्रॉपर हमारा इस जो जिस कोर्स पे हॉस्पिटल अटेंडेंट की वैकेंसी आती है फर्स्ट एड कोर्स, वो प्रॉपर हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ऑथराइज्ड है, इसलिए सिर्फ यही सर्टिफिकेट वैलिड है। आप, आपका जो भी सफलता में योगदान रहेगा इस ऑथराइजेशन का बहुत बड़ा योगदान रहता है। और आप देखेंगे कि ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी 2022 को हमें ऑथराइजेशन मिला और पिछले दो साल ढाई साल में हमने कितने सारे बच्चे, मोर देन 1000 बच्चे सभी जगह सेलेक्ट कराए हैं अरविंद फाउंडेशन से। तो पहला तो ये सक्सेस स्टोरी है, है ना। अब आपको मैं दिखाऊँगा दूसरा दूसरा दिखाता हूँ, है ना। और उसके बाद देखो हमारा जो दूसरा ये है कि हम लोग एनएसडीसी के भी ट्रेनिंग पार्टनर हैं, तो कई सारे कोर्सेज तो हम लोग आ, कुछ जो भी कोर्सेज है सर्टिफिकेट लेवल के, डिप्लोमा लेवल के, वो हम लोग एनएसडीसी से कराते हैं। और आपको जो फ्रेंचाइज मिलेगी वो पूरी तरह ऑथराइज सेंटर होगा एनएसडीसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। कई बार लोग डरते हैं कि मैं सेंटर खोल रहा हूं, लीगल रहेगा नहीं रहेगा। Being a training partner of NSDC, SHRI ARVIND FOUNDATION is authorized to open centers on pan India level. कहीं भी हम पूरे इंडिया में सेंटर खोल सकते हैं, बशर्ते वो सेंटर का जो नॉर्म्स है वो फुलफिल होना चाहिए और उस सेंटर को डायरेक्टली एनएसडीसी इंस्पेक्शन करती है और सेंटर कोड प्रॉपर मिलता है, तो आप 100% ऑथराइज्ड रहते हैं। आजकल क्या हो रहा है मार्केट में कि लोग यूनिवर्सिटीज, जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है, खासकर नॉर्थ ईस्ट या कहीं भी, आजकल तो हर जगह वाले यूनिवर्सिटी क्या कर रही है, वो सेंटर दे दे रही है, जबकि वो पूरी तरह अनऑथराइज्ड है। किसी भी यूनिवर्सिटी, खासकर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज को उनके प्रोमाइसिस के लिए ही एफिलिएशन मिलता है, उसके बाउंड्री वाल के लिए ही, बाउंड्री वाल के अंदर ही कोई कोर्स चला सकते, ना कि वो कहीं भी सेंटर बांट सकते हैं। तो जो आप चला रहे हैं, जो लोग भी बीवॉक या डीवॉक या जो भी, वो पूरी तरह एक तो क्या है, अनऑथराइज्ड है, वो आपका कोई भी सेंटर नहीं है वो लीगल तौर से, क्योंकि यूनिवर्सिटी को ही वो राइट्स नहीं है सेंटर बांटने का। तो आप जो भी कर रहे हैं, भी, लोग बैचलर कोर्स करा रहे हैं, जो भी करा रहे हैं, वो गलत है कहीं ना कहीं। तो आप सीधे अरविंद फाउंडेशन से जुड़ें, ना ही इतनी उनकी सक्सेस स्टोरी है, कोर्स ही वैलिड नहीं है तो बच्चे कहाँ लगेंगे, कहीं नहीं लग पाते। तो अरविंद फाउंडेशन के बच्चे इसीलिए लगते हैं क्योंकि ये प्रॉपर ऑथराइज्ड होता है, ऑथराइज्ड है और सेंटर भी आपका प्रॉपर ऑथराइज्ड रहेगा। जो आप फ्रेंचाइज लेंगे वो 100% ऑथराइज्ड सेंटर रहेगा एनएसडीसी का। तो दूसरा सक्सेस स्टोरी और ऑथराइजेशन ये है कि we are training partner of SHRI ARVIND FOUNDATION is training partner of NSDC, National Skill Development Corporation, under Ministry of Skill Development, Government of India. तो दूसरा आपने ये देख लिया। अभी हम लोग तीसरा सक्सेस स्टोरी की बात करेंगे। तीसरा देखो, आपको जैसा मैं बता रहा था, हमारा अफिलिएशन कुछ तो स्टेट काउंसिल से भी है, मैं वो आपको दिखा देता हूं। जैसे हम लोग जो हैं पैरामेडिकल काउंसिल से भी ऑथराइज्ड हैं। आप ये देखेंगे तो गवर्नमेंट ऑफ बिहार का ये आ, हमारे पास ऑथराइजेशन है, diploma in operation theatre assistant, diploma in medical laboratory technician, diploma in medical dresser, है ना। ये government of Bihar ministry of health का ऑथराइजेशन लेटर है। तो आप यदि ये बहुत क्लियर नहीं है तो, तो भी मैं एक्सप्लेन कर दिया आपको, है ना। तो ये है, देखेंगे आप तो राज्यपाल के आदेश से, महामहिम राज्यपाल के आदेश से अरविंद फाउंडेशन को ऑथराइजेशन मिला हुआ है। आप यहाँ पढ़ेंगे तो पैरा अरविंद, श्री अरविंद पैरामेडिकल संस्थान, है ना, जो कि हमारा नालंदा में स्थित है, उसको सीटें मिली हुई है sixty sixty in OT assistant, in DMLT, in certificate course in medical dresser. तो ये आपने देख लिया। अभी मैं इससे आगे बढ़ता हूं। अभी जो मैं टाई अप्स की बात कर रहा था कि अरविंद फाउंडेशन के इतने टाई अप्स हैं, उसकी, उसको मैं दिखाता हूं। देखो, अपनी सक्सेस स्टोरी का एक बड़ा ह्यूज सक्सेस स्टोरी का पीछे एक बड़ा सीक्रेट से भी है कि we are the clients, we are the vendors of different different major industries.